गणेश जी को हिंदू धर्म में सबसे प्रमुख देवताओं में गिना जाता है। इनके आशीर्वाद के बिना सारे काम अधूरे रह जाते हैं। इस बार गणेश चतुर्थी का त्यौहार 22 अगस्त से शुरू हो रहा है। आप इस दिन बप्पा को अपने घर लाकर विराजमान कर उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। इस चतुर्थी को विनायक चतुर्थी भी कहते हैं। वहीं इस चतुर्थी को प्रमुखता के साथ सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है। इस दिन से लोगों के घर में जश्न मनाना शुरू हो जाता है, साथ ही हर्षोल्लास का माहौल रहता है। इस दिन लोग घरों में गणेश भगवान की प्रतिमा बैठाते हैं और उनकी प्राण प्रतिष्ठा करते हैं। साथ ही प्रार्थना भी की जाती है कि है गणपति बप्पा, अगले साल जल्दी आना। इसे गणेश महोत्सव भी कहा जाता है। आज हम आपको बताते हैं कि आप किस शुभ मुहूर्त में मूर्ति स्थापना करें और किन कामों को भूल कर भी नहीं करना चाहिए। गणेश चतुर्थी 22 अगस्त 2020 को शनिवार के दिन है। गणेश चतुर्थी शाम सात बजकर सत्तावन मिनट तक है। हस्त नक्षत्र भी शाम सात बजकर दस मिनट तक है। हिंदू धर्मशास्त्रों के मुताबिक चौघड़िया मुहूर्त बेहद शुभ प्रभाव पैदा करने वाला है। हिंदू पंचांग के अनुसार 22 अगस्त को दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट से शाम चार बजकर अड़तालीस मिनट तक चर, लाभ और अमृत के चौघड़िया मुहूर्त हैं। इनमें से किसी भी समय आप गणेश भगवान की स्थापना कर सकते हैं। आपको बता दें, हिंदी पंचांग के अनुसार गणेश जी की स्थापना करनी चाहिए। मूर्ति स्थापना करने के लिए चौघड़िया मुहूर्त में ही मूर्ति स्थापना करें, क्योंकि चौघड़िया मुहूर्त काफी शुभ माना जाता है। बता दें कि चौघड़िया में चारों लग्न और स्थिति भी काफी शुभ दशा में होते हैं। वहीं आपको कुछ बातों का ध्यान रखना भी बहुत आवश्यक है। भाद्रपद मास में शुक्ल पक्ष की द्वितीया को चंद्रमा के दर्शन करना शुभ नहीं माना गया है, इसलिए यदि इस दिन भूलवश चंद्रमा के दर्शन भी हो जाए तो इस दोष निवारण के अगले दिन गरीबों को खाने की सफेद चीजों का दान करना चाहिए। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।